और NIA officer Tanjil Ahmed हत्या मामले में मुख्य आरोपी Muneer को आज यूपी एसटीएफ ने गिरफ्तार कर लिया है। Tanjil Ahmed की हत्या के बाद से ही मुख्य आरोपी Muneer फरार चल रहा था। Muneer से एसटीएफ की पूछताछ जारी है। आपको बता दें कि एनआईए के अफसर Tanjil Ahmed को 3 अप्रैल को बाइक सवारों ने तब गोली मार दी थी जब वो साहसपुर बिजनौर में एक शादी समारोह में शामिल होने के बाद अपने घर दिल्ली वापस जा रहे थे। इस गोलीबारी में Tanjil Ahmed की पत्नी भी घायल हुई थी, जिसके बाद में दिल्ली के एम्स में उनकी मौत हो गई थी। Muneer की गिरफ्तारी इस हत्याकांड में यूपी एसटीएफ को मिली एक बड़ी कामयाबी के रूप में देखी जा रही है। Muneer की गिरफ्तारी से कई अहम और अनसुलझे सवालों के जवाब भी मिल सकते हैं। हत्याकांड के दो अन्य आरोपियों, जिनका नाम रियान और जुनैद है, इन दोनों को पुलिस पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है और अब Muneer गिरफ्तार हो चुका है, जो कि अब तक फरार चल रहा था। और ऐसे में अब एसटीएफ पूछताछ कर रही है Muneer से और इस गिरफ्तारी को काफी अहम इस पूरे मामले को देखते हुए माना जा रहा है। रियान और जुनैद को पुलिस पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है और अब Muneer की गिरफ्तारी भी हो गई है। और आपको बताना चाहेंगे Muneer पर 2 लाख रुपए का इनाम था। NIA officer Tanjil Ahmed हत्या मामले में मुख्य आरोपी Muneer, जिसके ऊपर 2 लाख रुपए का इनाम था, आज यूपी एसटीएफ ने इसे गिरफ्तार कर लिया है। Tanjil Ahmed की हत्या के बाद से ही मुख्य आरोपी Muneer फरार चल रहा था। Muneer से एसटीएफ की पूछताछ फिलहाल जारी है। आपको बताना चाहेंगे एनआईए के अफसर Tanjil Ahmed को 3 अप्रैल को बाइक सवारों ने तब गोली मार दी थी जब वो साहसपुर बिजनौर में एक शादी समारोह में शामिल होने के बाद अपने घर दिल्ली लौट रहे थे। गोलीबारी में Tanjil Ahmed की पत्नी भी घायल हुई थी, जिनकी बाद में दिल्ली के एम्स में मौत हो गई थी। Muneer की गिरफ्तारी इस हत्याकांड में यूपी एसटीएफ को मिली एक बड़ी कामयाबी के रूप में देखी जा रही है। अब Muneer की गिरफ्तारी से कई अहम और कई अनसुलझे सवालों के जवाब मिल सकते हैं।